हेलो दोस्तों, हम लोगों ने किसी भी एलिमेंट के एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीख लिया था। आज हम लोग आयंस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीखेंगे। तो आयंस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में पहले हम लोग केटायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीखेंगे, फिर हम लोग एनायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ केटायंस। तो केटायन जैसे यहाँ पे सोडियम प्लस है, तो केटायन का अपना कोई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं होता है। अगर आपको केटायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है तो पहले इसके एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए। ये सोडियम का केटायन है तो सोडियम एटम का पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए। तो यहाँ लिखते हैं सोडियम एटम का, तो सोडियम में 11 इलेक्ट्रॉन होंगे, तो उसके लिए एस, एस पी, एस पी इतने में आ जाएगा। ये फर्स्ट सेल का होगा, ये सेकेंड सेल का होगा और ये थर्ड सेल का होगा। तो यहाँ देखिए दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो दो चार और छः दस और ग्यारह इलेक्ट्रॉन है, तो एक यहाँ पे, यहाँ तक हो गया हमारा सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इसका जरूरत नहीं था। तो ये एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, ये लिखना मैं आपको सिखा चुका हूँ। अब यहाँ पे प्लस चार्ज है, तो ये प्लस चार्ज कैसे आया होगा? मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि एटम न्यूट्रल होता है, इस पे प्लस या माइनस चार्ज तभी आता है जब इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड या रिमूव किया जाए। तो इसमें प्लस चार्ज इसलिए आया होगा क्योंकि सोडियम एटम से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव किया गया होगा, और इलेक्ट्रॉन जो है वो हमेशा लास्ट सेल से रिमूव किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देंगे तो यहाँ पे एक प्लस चार्ज आ जाएगा, यानी कि तब ये सोडियम केटायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बन जाएगा। तो वही बात यहाँ लिखा हुआ है कि जब भी केटायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना हो तो पहले एटम का कॉन्फ़िगरेशन लिख के फिर लास्ट सेल से इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे। और कितना इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो number of electron removed is equal to charge. तो वही है step one, write electronic configuration of atom, और स्टेप टू में remove electron from last cell. तो इसी तरह से कैल्शियम के लिए करते हैं। तो पहले कैल्शियम एटम के लिए लिखेंगे हम लोग, तो कैल्शियम एटम के पास 20 इलेक्ट्रॉन होगा, तो इसका क्या हो जाएगा, S S P S P S D, और फर्स्ट बार जहाँ डी आता है वहाँ पे 30 इलेक्ट्रॉन पूरा हो जाता है, लेकिन हमें तो 20 इलेक्ट्रॉन ही चाहिए, यानी कि यहाँ तक लिखा जाएगा। तो ये फर्स्ट सेल का है, ये सेकेंड सेल का है, ये थर्ड सेल का है और ये फोर्थ सेल का है। तो आइए अब इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं। दो दो चार छः दस, दो बारह छः अठारह, दो बीस, यहाँ तक हमारा पूरा हो गया, इसकी जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे कैल्शियम पे दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, तो हमारा ये जो लास्ट सेल है इससे दो इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे, तो इससे जब दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो ये खाली हो जाएगा, तो यहाँ तक का जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन है वो कैल्शियम टू प्लस का कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। और कैल्शियम टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, बीस कैल्शियम एटम में थे, दो प्लस यानी कि दो निकालने के बाद अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। आप काउंट कर सकते हैं, दो दो चार छः दस, दो बारह छः अट्ठारह, तो ये हमारा कैल्शियम टू प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा।
तो अब हम लोग जिंक प्लस टू के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। तो जिंक प्लस टू के लिए अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है तो पहले जिंक के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना होगा। और जिंक का एटॉमिक नंबर थर्टी होता है तो इसमें थर्टी इलेक्ट्रॉन होंगे। और थर्टी इलेक्ट्रॉन कहाँ जाके पूरा होगा? जब पहली बार डी आएगा। तो आप लिखिए S S P S P S D, यहाँ पे तीस इलेक्ट्रॉन पूरा हो जाएगा। ये फर्स्ट सेल का होगा, ये सेकेंड सेल का, ये थर्ड सेल का, ये फोर्थ सेल का, लेकिन यहाँ पे डी से पहले चार से एक कम यानी कि तीन होगा। अब यहाँ तक जब आप इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे तो तीस इलेक्ट्रॉन पूरा हो जाएगा। तो फिल कर दीजिए दो दो छः दो छः दो दस। अब देखिए जिंक पे प्लस टू चार्ज है, यानी कि दो इलेक्ट्रॉन निकालना है। तो दो इलेक्ट्रॉन आप थ्री डी टेन में से नहीं निकालिएगा, क्योंकि ये डी जो है ये थर्ड सेल का है। आपको आउटर मोस्ट सेल यानी कि फोर्थ सेल से इलेक्ट्रॉन निकालना होगा। तो इसके लिए आप क्या करें, पहले सेल के अनुसार अरेंज कर दें। ये फर्स्ट सेल में आएगा, ये सेकेंड सेल में, ये और ये थर्ड सेल में, और ये फोर्थ सेल में आएगा। तो जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को उस अकॉर्डिंग अरेंज करेंगे तो कुछ इस तरह से आएगा, one S two, two S two, two P six, फिर three S two, three P six, और यहीं पे थ्री डी टेन, और फिर फोर्थ सेल में ये आएगा फोर एस टू। तो ये हमारा आउटर मोस्ट सेल होगा और यहाँ से ये दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो ये हमारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा जिंक का। अब इसमें देखिए जिंक प्लस टू है तो तीस से दो इलेक्ट्रॉन निकले होंगे तो यहाँ पे अट्ठाईस इलेक्ट्रॉन है। अब आप निकेल के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, तो ये तो एटम है तो इसका आप सिंपली लिखिए S S P S P S D P, first shell, second shell, third shell, fourth shell, और यहाँ पे डी से पहले फोर माइनस वन यानी कि थ्री और यहाँ फोर। अब आप इलेक्ट्रॉन डालना शुरू कीजिए, दो दो छः दो छः दो, यहाँ पे दस इलेक्ट्रॉन डालने पे तीस हो जाता है, लेकिन यहाँ पे इसलिए आठ ही इलेक्ट्रॉन डालेंगे क्योंकि अट्ठाईस ही चाहिए और इसकी जरूरत नहीं है। तो हमारा देखिए लास्ट में ऐसा कॉन्फ़िगरेशन मिल रहा है four S two three D eight, और यहाँ देखिए कैसा कॉन्फ़िगरेशन मिल रहा है थ्री डी टेन और फोर एस जीरो। आप एक बात ध्यान से समझिए, यहाँ भी अट्ठाईस इलेक्ट्रॉन है जिंक प्लस टू में और निकेल में भी अट्ठाईस इलेक्ट्रॉन है। तो इन दोनों में देखिए यहाँ तक का कॉन्फ़िगरेशन तो सेम है, लेकिन लास्ट का कॉन्फ़िगरेशन दोनों में अलग अलग है। ऐसा क्यों? तो इसी का एक्सप्लेनेशन यहाँ पे नोट में लिखा हुआ है कि एन प्लस एल रूल, जिस रूल के अकॉर्डिंग हम लोग इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं वो तभी अप्लीकेबल है ना जब हम लोग इलेक्ट्रॉन भर रहे हो, इलेक्ट्रॉन भरने से पहले। तो उस अकॉर्डिंग अगर आपसे कोई पूछे कि थ्री डी और फोर एस में किसका एनर्जी ज़्यादा है, तो थ्री डी का एनर्जी ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ एन प्लस एल होगा थ्री प्लस टू फाइव और यहाँ होगा फोर प्लस जीरो फोर, तो उस अनुसार से इसका एनर्जी ज़्यादा होगा। लेकिन अगर आप एक बार इलेक्ट्रॉन भर दिए तो फिर एनर्जी केवल सेल से डिसाइड किया जाएगा।
After filling electron energy is described by shell, तो उस हिसाब से ये फोर एस है, ये थ्री डी है, तो फोर एस का एनर्जी ज़्यादा होगा। तो वही अंतर यहाँ इन दोनों में है। यहाँ पे निकेल में आप इलेक्ट्रॉन भरते जा रहे हैं, अभी एटम तैयार नहीं हुआ है, इलेक्ट्रॉन पूरा भर देंगे तब हमारा एटम तैयार हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्या हुआ, पहले हम लोग इलेक्ट्रॉन भर लिए, मतलब जब हमने एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लिया, हमारा जिंक एटम तैयार हो चुका है, तो उससे हम लोग इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं। तो वहाँ पे हमें केवल सेल के हिसाब से डिसाइड करना होगा, और वैलेंस सेल यानी कि लास्ट सेल जो है, जो कि यहाँ पे फोर्थ सेल था, उससे इलेक्ट्रॉन निकालेंगे। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम लोग कुछ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए एफ ई टू प्लस के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, तो पहले एफ ई एटम के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। तो एफ ई में 26 इलेक्ट्रॉन है, तो S, S P, S P, S D, यहाँ आते आते 30 इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, तो हम लोग यहीं रुक जाएंगे। ये first shell, second shell, third shell, ये फोर्थ सेल, और यहाँ पे डी है तो फोर माइनस वन यानी कि थ्री। अब 26 इलेक्ट्रॉन भरना है तो भरिए दो दो छः दो छः दो, और यहाँ पे अगर 10 इलेक्ट्रॉन भर देंगे तो 30 हो जाएगा, 26 ही होना है तो यहाँ पे 6 भर देंगे। तो ये हमारा तैयार हो गया आयरन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब आयरन टू प्लस यानी कि आउटर मोस्ट सेल से दो इलेक्ट्रॉन निकालना है। यहाँ पे आउटर मोस्ट सेल कौन है, फोर्थ सेल, और फोर्थ सेल में केवल दो इलेक्ट्रॉन है, इससे दो इलेक्ट्रॉन निकाल लेंगे तो ये पूरा हट जाएगा। तो एफ ई टू प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six और थ्री डी सिक्स। तो ये आपको समझ आ गया होगा। उसी तरह से अब आप स्कैंडियम के लिए लिखिए। तो स्कैंडियम का एटॉमिक नंबर 21 है, तो इसमें 21 इलेक्ट्रॉन होंगे। तो पहले स्कैंडियम एटम के लिए लिख लेते हैं S, S P, S P, S D. और देखिए 1, यहाँ टू टू क्योंकि सेकेंड सेल है, third shell, fourth shell, D है तो फोर माइनस वन, इक्कीस इलेक्ट्रॉन, दो दो छः दो छः दो, यहाँ तक बीस हो गया। इसमें दस रखेंगे तो तीस हो जाएगा, इसलिए एक रख दिया। ये स्कैंडियम के लिए हो गया। अब स्कैंडियम से तीन इलेक्ट्रॉन निकालना है क्योंकि यहाँ तीन यूनिट पॉजिटिव चार्ज है। तो अब क्या करें, इसको सेल के अकॉर्डिंग अरेंज करें। तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और ये डी भी थर्ड सेल का ही है तो three D one, four S two. Outer most shell ये है तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाएगा, लेकिन तीन इलेक्ट्रॉन निकालना है। अब आप एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकालेंगे तो हमारा यहाँ तक का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो स्कैंडियम थ्री प्लस का कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, यहाँ तक।
तो इसके लिए ये स्टेप आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं से देखें कि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा पहले फोर्थ सेल से और फिर यहाँ थर्ड सेल से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा। तो यहाँ तक का हमारा कॉन्फ़िगरेशन इसका हो जाएगा स्कैंडियम थ्री प्लस का। अब यहाँ तक अच्छा खासा प्रैक्टिस हो गया होगा। अब आप वीडियो रोक के ये क्वेश्चन खुद से सॉल्व कीजिए और फिर आप इसका सॉल्यूशन देखिएगा। मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ। यहाँ टाइटेनियम थ्री प्लस है तो पहले टाइटेनियम के लिए कर लीजिए। इसके पास बाईस इलेक्ट्रॉन होंगे। S S P S P S D, इससे आगे जाना नहीं है, यहीं तक तीस पूरा हो जाएगा। First shell, second shell, third shell, fourth shell और डी है तो फोर माइनस वन थ्री। दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, बीस पूरा हो गया। इसमें दस भरेंगे तीस पूरा हो जाएगा, दो ही भरेंगे। थ्री प्लस यानी कि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा, तो यहाँ थ्री डी वन आ जाएगा। तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और ये तो ख़त्म ही हो चुका है। यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकला है तो थ्री डी वन, यानी कि लास्ट में three P six, three D one, और यहाँ पे ये ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये आपको समझ आ गया होगा। एक क्वेश्चन और हम लोग देखते हैं। इस क्वेश्चन में एम एन टू प्लस का कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, तो पहले मैग्नीज का लिख लीजिए। ट्वेंटी फाइव इलेक्ट्रॉन होता है इसमें, S S P S P S D, यहीं तक आएगा। First shell, second shell, third shell, fourth shell, लेकिन डी है तो फोर माइनस वन। दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, और पच्चीस तक जाना है, तीस तक जाना होता तो दस रखते, तो पच्चीस तक के लिए पाँच। अब इससे दो इलेक्ट्रॉन निकालना है तो वो वो दो इलेक्ट्रॉन आपको ही पता है इस फोर एस से निकल जाएगा। तो इसके कॉन्फ़िगरेशन के लास्ट में थ्री डी फाइव है, तो outer most configuration three D five हमारा आंसर हो जाएगा। तो आपको electronic configuration of cation clear हो गया होगा। अब अगर आपको कैटायन क्लियर हो गया है तो इसी बेसिस पे एनायन का भी लिखना है। फिर भी मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ कि एनायन का कैसे लिखना है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एनायंस, तो फिर से कैटायन या एनायन का कोई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं होता है। ये एनायन कैसे बना होगा? एटम में एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया गया होगा तभी यहाँ माइनस चार्ज आया होगा। तो उसी तरह से आप क्लोरीन एटम के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लीजिए, फिर उसके आउटर मोस्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दीजिएगा। तो आइए क्लोरीन के लिए लिखते हैं। तो क्लोरीन में सत्रह इलेक्ट्रॉन है, तो S S P S P, अब एस डी, डी तक तीस हो जाएगा, यहाँ तक बीस होता है, तो यहीं तक रहेंगे हम लोग क्योंकि हमें सत्रह इलेक्ट्रॉन ही भरना है। First shell, second shell, third shell, fourth shell. आइए अब इलेक्ट्रॉन भरते हैं, दो दो छः दो, और यहाँ पे पाँच रखेंगे, आप काउंट कर लीजिए, दो दो चार छः दस दो बारह पाँच सत्रह, सत्रह इलेक्ट्रॉन हो गया। अब इसमें एक और इलेक्ट्रॉन ऐड करना है, तो वो इलेक्ट्रॉन कहाँ ऐड करेंगे? लास्ट सेल में, तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। तो वही क्लोरीन माइनस के लिए जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो ये फाइव के जगह सिक्स होगा। ये आपको समझ आ गया होगा। इसी तरह से सल्फर टू माइनस के लिए भी S S P S P एस, अब आगे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये first shell, second shell, third shell. यहाँ पर देखिए सोलह दो इलेक्ट्रॉन और अट्ठारह इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो सेम यही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा। फिर भी भरते हैं, दो इलेक्ट्रॉन, दो, छः, दस इलेक्ट्रॉन हो गए, बारह। अब यहाँ पे सल्फर के लिए सोलह है तो यहाँ चार रखेंगे, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन और ऐड करेंगे क्योंकि दो यूनिट निगेटिव चार्ज है, तो ये सिक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे नाइट्रोजन के लिए एस एस पी, सात इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, तो ये फर्स्ट सेल, सेकेंड सेल, दो इलेक्ट्रॉन, दो चार इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे तीन, सात इलेक्ट्रॉन, और तीन यूनिट निगेटिव चार्ज है तो तीन इलेक्ट्रॉन और ऐड हो जाएगा, तो ये छः। तो ये हमारा हो गया एनायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। वही यहाँ लिखा हुआ है for anion write electronic configuration for atom, ये हमारा स्टेप वन है, और उसके बाद add electron in last shell, ये हमारा स्टेप टू है। तो अब सवाल उठता है कितने इलेक्ट्रॉन ऐड करने हैं, तो जितना चार्ज है, जितना निगेटिव चार्ज है उतना इलेक्ट्रॉन आप ऐड कर दीजिए। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।